नमसकार दोसतों, मैं हूँ आपका दोस्त, आपका साथी धिरंदराकोचन देल, हमारी इस टूटल फैक्ट्स फंडा चैनल में आपका स्वागत है, हम आपको यहाँ बताते हैं, फैक्ट्स फैक्ट्स, only फैक्ट्स नमस्कार दोस्तों हम आपको अपने शहर पढ़ोना के बारे में एतिहासिक, भोगोलिक स्थिती, जंसंख्या, कनेक्टिविटी, प्रमुक मार्ग, अर्थब्यबस्था, प्रमुक स्थलो एवं शिक्षा के बारे में पोला टिटेल जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हैं। मैं भी पढ़ोना का ही रहने वाला हूँ, अगर आप भी पढ़ोना के निवासी है और आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अपने इस टोटल फैक्स फंडर चैनल को जरूर सब्सक्राइब, लाइक और शियर करें। जहां गौतम गुद्ध ने अपना अंतिम गोजन किया था एवं महानिर्वान प्राप्त किया था। यह वर स्थान है जहां श्री राम ने अपने जीवन के कुछ दिन बिताये थे। पढ़ोना से गुजरने के बाद वे रामकोला पहुचे जहां उन्होंने अपनी पतनी सी पर्रोना का यह नाम कैसे पढ़ा। इसके बारे में स्थानिय लोगों का कहना है कि भगवान श्री रामचंद जी ने इस क्षेतर में अपनी पतनी सीता और भाय लक्षमन के साथ कुछ दिन यहां निवास किया था। और अपने पावन पैरों से इस जगर को रोंदा था। अतर उनकी पद से रोंदे इस इलाके को पदरोंदा कहा गया जो कि बाद में बदल कर पदरोंदा से पदरोंदा हो गया। यह बासी नदी के तर पर स्थित है जो नेपाल में उत्पन होने वाली गंगा की सहायक नदी है। यह शहर उत्तर प्रदेश के पश्चिमी जिलों की प्राकृतिक विशेश्ताओं से अलग विशेश्ताओं को प्रस्तुत करता है। यह अंतर मुख्य रूप से हिमाले की सा पेक्ष निकत्ता के कारण है। बोलागिरी की चोटी समुत्र तल से लगभग 8,230 मीटर उपर अनुकुल जलवायू परिस्तितियों में दक्षलियों पड्रोना के रूप में दिखाई देती है। चलवायू अत्यदिक संशीतोश जलवायू है, गर्मियों में बढ़ते त अन संख्या लगभग देड़ से दो लाग के बीच है। पर्रोना को सैथवार के गर के लिए भी जाना जाता है। पर्रोना के राजा साहिब आरपी अन सिंग जी इंडियन पॉलिटिशन और फॉर्मर मिनिस्टर रूस स्टीट इंड मिनिस्ट्री ओफ होम अफेर्स मैंबर रहे हैं। जो कि भूत पुर्व केंद्री अग्रोमंत्री मंत्री स्वाशून्य श्रीकोवर सीपी अन सिंग जी के पुत्र है। जो इसी समधाय के हैं। सद्धार्थ नगर, दिल्ली, कटिहार, चलंधर, दिल्ली और अन्य महित्वपूल शहरों के लिए ट्रेने चलती है। यहां लगबग 20 किलोमीटर दक्षन कस्या में कुशिनगर अंतराश्ट्रिय हवाए इड़े का निर्मान कार्या पूरा हो गया है। जिसका जल्दी ही कुशिनगर और सारनात के बीच प्रस्तावित बुद्ध एक्स्प्रेस में वारानसी में राश्ट्रिय राजमार्ग दो के माध्यम से राज्य के दक्षन पूर्वी शहरों जैसे वारानसी, इलाहबाद, आजमगर और कोलकाता के साथ कनेक्टिविटी प्रदान करेगा। दुकाने, विक्रेता, फेरी वाले आदी हैं। चुंगी, बवली, चौक, चीनी, कारखाना आदी। चुंगी, बवली, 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 इस शहरों जैसे जैसे जेडी एस इंटरेशनल स्कूल, केडी कोनर स्कूल, पब्लिक स्कूल, हनुमान इंटर्मीडियेट कॉलेज, सेंट जेवियर्स सीनियर सेकंडरी स्कूल, से थेमार जेपुर्या आदी है। उत्तर प्रदेश राज्य की उसत उनहत्तर बशमलव साथ बुकी तुलना में साक्षर तादर अप एक शाक्रित कम है और इसके 75 प्रतिशत मिवासी साक्षर है। यहां के छात्र मुख्य रूप से सरकारी क्षित्र की नौकरियों में रुची रखते हैं और माध्यमिक वर्योता निजी नौकरी है। पड्रोना के छात्र जेई, IAS, PCS, IPS और अन्य सरकारी सेवाओं में चैनित होते रहते हैं। पर दोस्तों अगर आपको अपने शेहर की यह जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। थैंक्स फॉर वाचिंग।